मेक्सिकन्स का ये फेस्टिवल मेक्सिको का ये त्योहार जिसे देख आप भी हैरान रह जाएंगे Day of the Dead मेक्सिको में मुर्दो का दिन त्योहार की रूप में हर साल मनाया जाता है करीब 2000 साल से इस त्योहार को मनाया जाने की परंपरा है इस मौके पर वहां के लोग अपने मृत परीजनों को याद करते हैं ऐसी माननता है कि पूर्वजों की आत्माएं एक दिन के लिए अपने परिवार के साथ रहने आती है इस दिन पूर्वजों की पसंद के स्वादिष्ट पकवान बनाया जाते है उनकी पसंदीदा शराब भी लोगों को परोसी जाती है सुनने में ये काफी चौका देने वाला है लेकिन ये त्योहार पूरी मानिता के साथ मनाया जाता है इस मौके पर शेहर में कटरीना परेड का भी आयूजन किया जाता है जिसमें सैकडो लोग हिस्सा लेते हैं परेड में लोग कंकाल जैसी वेशबूशा में शामिल होते हैं इस परेड में लोग अपने परिवार के साथ शामिल होते हैं Day of the Dead festival के तहट मौन्टेरी जैसे शहरों में भी कारिक्रम का आयोजन किया जाता है लोगों का कहना है कि इस कारिक्रम की जड़े उनके पूरवजों से जुड़ी हुई है इसमें पहने जाने वाली पोशा के उनकी प्राचीन उत्पत्ती को दर्शाती है एक मेक्सिकन कार्टूनिस्ट जोसे घुड़ालू पे पोसादा ने करीब 100 साल पहले एक कंकाल बनाया और उसे कैतरीना नाम दिया तब ही से कटरीना परेट का आयोजन किया गया इसी के साथ इस्तियोहार में सडकों के बीचों बीच बड़े बड़े नर कंकाल बनाये जाते हैं इन कंकालों को बनाने वाले वहां के स्थानिय कलाकार है इस साल भी दो दिनों तक मनाये जाने वाले इस्तियोहार डे ओफ दी डेट का आगाज हुआ बड़े कंकाल तयार किये गए, विशाल कंकाल को काटबोर्ट से बनाया गया स्थानिय कालाकारों ने ही से बनाया और 29 अक्टूबर को ही सड़क पर रखा गया बच्चे इसके असपस खेलते नजर आए हर बार की तरह इस बार भी स्तियोहार का आयूजन किया खिया परेड भी हुई और इसमें शामिल होने वाले लोगों ने कंकाल के अलावा अन्य कई तरह की पोशा के भी बहनी साथ ही इस दिन पर निकाले जाने वाली क्यातरीना परेड को कई फिल्मों में तर्शा आया जा चुका है इसी तरह की खबरे में आपके लिए लाती रहूँगी तब तक के लिए बने रही है हमारे साथ अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आइकन दबाना ना भूले ताकि आप तक हमारे वीडियो अग नोटिफिकेशन पहुचती रहे आप अपना सुधाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं हमारे साथ चुर्णे के लिए शुक्रिया